आज हम बात करेंगे piles के बारे में। यदि आप लंबे समय से कब्जियत से परेशान हैं, स्टूल हार्ड होता है, टॉयलेट में लंबे समय तक बैठने पर या बहुत ज़्यादा जोर देने पर यदि ये आपको समस्याएं हैं तो आपको piles की दिक्कत हो सकती है। और इसके साथ साथ यदि आप केवल मेंटल वर्क करते हैं, जैसे टीचिंग, जो टीचर हैं और भी कई तरह की जॉब हैं जो केवल मेंटल वर्क से काम करते हैं, उनके पास कोई भी फिजिकल वर्क नहीं है, तो उनको भी ये piles होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और भी लोग ऐसे हैं, ट्रैफिक पुलिस, जो लंबे समय तक खड़े होने के वजह से भी उनको भी piles होने की संभावना होती है। यदि आप लंबे समय तक कोई एलोपैथ मेडिसिन लेते हैं तो उसके वजह से आपको गैस की दिक्कत होना स्टार्ट होगा और गैस के वजह से कब्जियत होना स्टार्ट होता है और कब्जियत कन्वर्ट इनटू piles. कोई भी बीमारी एक अवस्था में नहीं रहती है। यदि आप इस समस्या से परेशान हैं तो आप परहेज जरूर करें और अपने पेट को साफ जरूर रखें। यदि आपका पेट साफ है तो आपको piles होने की संभावनाएं कम हो जाती हैं। लेकिन एक समस्या यहाँ पर और खड़ा हो जाता है, जब आपका स्टूल हार्ड होता है तब भी piles होने के चांसेस होते हैं और यदि ज़्यादा लूज मोशन होता है तब भी आपको piles होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यदि कोई व्यक्ति अमीबी पेची से परेशान है, लंबे समय तक अमीबी पेची से परेशान है, पतला दस्त होने के कारण भी उसको भी bavasir होने की संभावना है या हो सकता है। ये बीमारी किसी भी एज में हो सकता है। हमारे ओपीडी में 9 महीने के बच्चे को भी piles हमारे पास आते हैं। ये piles लेडीज, जेंट्स, बच्चे, बुजुर्ग किसी एज में भी हो सकती है। तो इस video में हम जानें piles के बारे में, लेकिन इसमें केवल हम बात करेंगे bleeding piles के। bleeding piles के लक्षण क्या होते हैं? तो bleeding piles में जब आप स्टूल करने जाएंगे तो स्टूल करते समय ब्लीडिंग हो सकती है, ब्लड आ सकता है, या स्टूल करने के बाद ब्लड आ सकता है, या स्टूल करने के पहले ब्लड आ सकता है, या बीच में आ सकता है। और इसमें bleeding piles में दर्द नहीं होता है। एनस के आसपास खुजली हो सकता है, जलन हो सकता है, ये इसके लक्षण हैं। इसको ठीक करने के लिए आप होम्योपैथिक का सहारा लें और होम्योपैथिक से आपका जो bleeding piles है हमेशा के लिए समाप्त। आपको डोलिकस क्यू का mother tincture, Dolichos Q plus Hammalis Q, इस दोनों का मदर टिंचर मिलाएं और 20 बूंद आधे कप पानी के साथ सुबह दोपहर शाम अवश्य लें। और इसके साथ यदि आपको दर्द है, बहुत ज़्यादा दर्द है या कम दर्द है, तो आप उसके साथ Acid nitricum 200 अवश्य लें। इससे आपको दर्द में राहत मिलेगा। दोस्तों, एक समस्या और खड़ी होती है, जब आप स्टूल करने जाते हैं तो जलन बहुत ज़्यादा होता है। यदि इस समस्या से परेशान हैं तो आप Capsicum 30 सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें और ये भी प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। और एक समस्या और होती है कि जब एनस के आसपास दर्द, सूजन, यदि ये सब प्रॉब्लम है तो आप Asculus 30, इसके साथ साथ आपको कमर में भी दर्द रहे, कब्जियत भी रहे, तो आप Asculus 30 सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें। इससे आपका piles हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा। और इसके साथ साथ आप परहेज अवश्य करें, ऑयली सामान बिल्कुल ना लें, मीट मांस बिल्कुल बंद कर दें, पानी की मात्रा को बढ़ाएं, विटामिन सी युक्त फल अवश्य खाएं। धन्यवाद दोस्तों, चैनल को subscribe करें, लाइक करें, कमेंट करें।